पूर्व मुख्यमंत्री स्वर्गीय वीरभद्र सिंह पर वन मंत्री राकेश पठानिया द्वारा की गई टिप्पणी पर बवाल खड़ा हो गया है। विक्रमादित्य सिंह ने जहां बीते दिन सदन में राकेश पठानिया को वीरभद्र सिंह पर टिप्पणी न करने और खलड़ी में रहने की नसीहत दी थी, वहीं अब कांग्रेस के विभिन्न संगठनों ने पठानिया के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। छात्र संगठन NSUI ने रविवार को उपायुक्त कार्यालय के बाहर राकेश पठानिया का पुतला फूंका और उनके खिलाफ जमकर नारेबाजी की। सदन में सार्वजनिक रूप से माफी मांगने की मांग की है और यदि राकेश पठानिया माफी नहीं मांगते हैं तो उनके आवास का घेराव करने की चेतावनी भी दी है। NSUI के प्रदेश उपाध्यक्ष वीनू मेहता ने कहा कि स्वर्गीय वीरभद्र सिंह देश के आधुनिक हिमाचल के निर्माता के रूप में जाने जाते हैं और पूरा प्रदेश उनका सम्मान करता है, लेकिन भाजपा के एक मंत्री गुंडों की भाषा का प्रयोग करते हुए उन पर टिप्पणी कर रहे हैं, जबकि आदमी इस दुनिया में नहीं है और आज भी लोगों के लिए वे आदर्श हैं। उन्होंने कहा कि वन मंत्री राकेश पठानिया सदन में ऐसे व्यक्तित्व पर टिप्पणी कर रहे हैं और सदन के अंदर गुंडों की भाषा का प्रयोग कर रहे हैं। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर भी उन्हें रोक नहीं रहे हैं और वे भी विपक्ष के नेताओं के साथ तू तड़ाक कर बात कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि राकेश पठानिया सार्वजनिक रूप से माफी मांगे, अन्यथा NSUI पूरे प्रदेश में उनके खिलाफ धरना प्रदर्शन करने के अलावा उनके आवास का घेराव भी करेगी।
मंत्री होश में आओ, होश में आओ, होश में आओ। राकेश पठानिया मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। राकेश पठानिया नहीं चलेगा, नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। अरे गुंडे मंत्री नहीं चलेंगे, नहीं चलेंगे। राकेश पठानिया नहीं चलेगा, नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। राकेश पठानिया तुम्हें कम करो, कुर्सी छोड़ो। मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद।
राकेश पठानिया मुर्दाबाद,
मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। हिमाचल प्रदेश की आवाम ने विधानसभा में जिन मंत्रियों को बिठाया है इस वक्त, हिमाचल प्रदेश के आधुनिक निर्माता, हिमाचल प्रदेश के दिलों के राजा, जिन्होंने हिमाचल प्रदेश को सजाया संवारा और भारत देश में अग्रणी पंक्ति में खड़ा करा, आज हम देख रहे हैं एक बीजेपी का जिनकी भाषा शैली मंत्री है, माननीय मंत्री है, सम्मान करते हैं हम, लेकिन जिस तरह से उनकी भाषा शैली है, गुंडों वाली भाषा शैली है। सदन के अंदर पूर्व मुख्यमंत्री स्वर्गीय श्री राजा वीरभद्र सिंह जी को के खिलाफ इतने अपशब्द, इतनी कड़वाहट उनकी मानसिकता दर्शाती है कि आज वो उस शख्सियत के लिए सदन में इतने गंदे और अभद्र शब्दों का इस्तेमाल कर रहे हैं, उनके ऊपर आरोप लगा रहे हैं जिन्होंने हिमाचल प्रदेश में हिमाचल प्रदेश को सजाया संवारा, हिमाचल प्रदेश के हर एक वर्ग को अग्रणी पंक्ति में खड़ा करा। राकेश पठानिया जी कभी आ, आ, राजा जी विक्रमादित्य सिंह जी के लिए तू शब्दों का इस्तेमाल कर रहे हैं कि तू बैठ जा, कभी किसी विधायक के लिए बदतमीजी से पेश आ रहे। स्वयं हमने देखा मुख्यमंत्री साहब नेता प्रतिपक्ष को तू तड़ाक से बात कर रहे हैं, सदन की गरिमा को खत्म कर दिया गया है कि NSUI कभी भी स्वर्गीय श्री राजा वीरभद्र सिंह का अपमान नहीं सहेगा। वो कोई भी नेता हो, किसी भी विचार का नेता हो, NSUI जो भी स्वर्गीय श्री राजा वीरभद्र सिंह के प्रति अभद्र टिप्पणियां करेगा उसका पुतला तो दहन करेगा ही करेगा, उसका विरोध करेगा। साथ ही मैं राकेश पठानिया जी को क्या कह देना चाहता हूं कि अगर आपने उसी सदन के अंदर माफी नहीं मांगी, जो शब्दों का इस्तेमाल उन्होंने पूर्व मुख्यमंत्री राजा श्री वीरभद्र सिंह जी के लिए करा है, तो NSUI उनका उनके आवास में घेराव करेगी। NSUI यही मांग कर रही है। हम मुख्यमंत्री महोदय को कहना चाहते हैं कि आप अपने मंत्री से उसी गरिमाई सदन में उनसे माफी मंगवाइए। और एक बात आप स्पष्ट सभी को कहिए कि पूर्व मुख्यमंत्री स्वर्गीय श्री राजा वीरभद्र सिंह जी का आप सिर्फ सम्मान करिए, वो सम्मान और वो हमारे आदर के योग्य और आदर्श हैं हिमाचल प्रदेश के विकास के, उनसे आप सभी सीखिए। आप इस तरह की घटिया भाषा शैली का इस्तेमाल करना बंद करिए। और राकेश पठानिया जी को तो मैं एक बात NSUI की तरफ से कहना चाहता हूं कि आप गुंडों वाली शब्दावली का इस्तेमाल करना बंद करिए।